आज मैं आपको इसी वीडियो में दिखाऊंगा यह जो आप देखे रहो चार 2A स्विज है और यह चार 2A स्विज के साथ कैसे एक ल्यांप कनेक्शन करते हैं जाने के एक बॉल कैसे कनेक्शन करते हैं इस वीडियो में आपको पूरा प्राटिकाल कनेक्शन करके और फ्रेंज ये वीडियो पुरा लास्त देखिए अगर मेरा चैनल अभी तो सस्क्राइब नहीं किया तो फ्लीज मेरा चैनल सस्क्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो पोस्ट करूँगा आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा और ये कनेक्शन करने के लिए आपको चार्ट ये स्विच की ज़रूरत है और एक लियांप चाहिए और कुछ वयार चाहिए और चाले अभी मैं आपको ये कनेक्शन कीस तरह करते हैं और ये कनेक्शन करने का बेनिफिट क्या है और ये कनेक्शन कीम करते हैं मैं आपको इस विडियो में आपको पुरा konneakction करके दिखाएं갈ा चाले फ्रंस अवी में आपको इसके connection के बारा में में आपको बताता हूँ और चाले फ्रंस आपको यह 2-A switch के लेना हैं नाहीं और 2-A switch लेने के बाद यह जो 2-A switch में जो थीन pond होता है आपको सबसे पहले जो उपर बाला पॉंट में एक ताल लगाना है, चाले अब इमें आपको ये ताल लगाना है, और ताल लगाना के बाद ये जो आपको जो नोट को पुरा से ही से पुरा टाइट करना है, जाने कि आपका जो कॉनेक्शन पुरा टाइट होना चाहिए, और इसी तरह देखे फ्रेंज आपको यह जू दूसरी 2A स्विज लेना है और दूसरी 2A स्विज में आपको इस तरह कनेक्शन करना है चलिए हब भी मैं आपको इसमें कनेक्शन करके दिखा देता हूँ देखे प्रेंच आपको दूसरी 2A स्विच में आपको ये बीच बाला पॉंट में भी आपको connection करना है और ये वीडियो पुरा लास्त देखे मैं आपको पुरा step by step इसका connection के बार में बताऊंगा इसमें किस तरह connection करते हैं और connection करने के बाद जाने कि 4 switch connection करने के बाद आपको पुरा इसका diagram भी मैं आपको दिखा दूँगा जानकी किस तरह connection करते हैं फ्रेंच इसी तरह 2A स्विच किस तरह connection करते हैं और 2A स्विच के साथ एक master स्विच की connection किस तरह करते हैं और भी मेरे चैनल पे बहुत सारा वीडियो अप्लोड कर रखा हूं और कुछ वीडियो की लिंग इसी वीडियो की description में दे रखा हूं जैसिक जो आमरा transformer होता है, transformer की manufacturing, testing और transformer भी जो आमरा DTS structure जो होता है DTS structure की connection किस तरह होता है, और DTS structure में क्या-क्या parts होते हैं और उसका installation किस तरह करते हैं उस वीडियो की link इस वीडियो की description में दे रखा हूं आप लोग ये वीडियो देखने के बाद वो link के उपर क्लिक करके देखे आपको बहुत सारा सिखने को मिलेगा चाले friends, अभी आपको क्या करना है, और ये तीसरी वाला जो 2SWG है, आपको तीसरी वाले 2SWG में आपको बीच वाला point में आपको इस तरह connection कर देना है और चाले, अभी मैं आपको connection करके देखा देता हूं, और अभी देखे friends, अभी ये जो point जो है, मैं इसमें लगा देता हूं और देखे friends, ये जो तार मैंने जो छिल रखाऊं, इसमें थोड़ा ज़्यादा छिल रखाऊं, आपको इतना नहीं छिलना है, क्योंकि ज़्यादा छिल होगे तो ये जो point जो है, आपको दूसरी point के साथ ये touch हो सकता है, आपको थोड़ा सा कम छिलना है, जाने कि इसका जो stripping जो आपको करना है, थोड़ा सा कम रखना है, क्योंकि जो दूसरी के साथ ये touch ना हो, ये आपको ध्यान रखना है, और चाले friends, मैं आपको आगे की connection के बारे में बताता हूं, और देखे friends, ये आपको जो तीसरी तार लेना है, जाने कि तीन नमबर तार लेके आपको इस switch में आपको पूरा top point में आपको लगाना है, और ये top point में जो ताल लगी है, जानकि ये point को आपको इस तरह और तीन नमबर के switch में, जो की नीचे बाला point होता है, जानकि इसमें जो तीन नमबर की point जो होता है, जानकि down point जो होता है, इसके साथ इसमें connection कर देना, और चाले friends अभी इस में connection करते थाओं और connection करके देखे friends आपको पूरा tight इस तरह difference करना हैure और दुसरी connection करना है और देखे friends आभी ये इस तरह connection हो गया है इस अभी मैं आपको बताऊंगा ये जो अमारा जो तीसरी जायना की दूसरी number जो switch है दूसरे नमबर के स्विज में जो की नीचे बाला पॉंट जो की ये बाला पॉंट है ये बाला पॉंट को आपको तिन नमबर स्विज में जो की उपर बाला पॉंट के साथ कनेक्शन करना है और चाले फ्रेंट्स अभी मैं आपको इसमें भी connection करके दिखा देता हूँ फ्रेंट्स इसी तरह मेरा चैनल पर जैसे कि मैंने आपको पता है मैंने भूँ सारा वीडियो अप्लोड कर रहा हूँ और इंस्टुमेंटेशन जाने कि अमारा जो pressure transmitter, temperature transmitter जो कि अमारा flow transmitter के इस तरह calculation करते हैं और कि इस तरह calibration करते हैं वोज़ो वीडियो मेरे चैनल पर upload कर रहा हूँ और कुछ वीडियो की link इसी वीडियो की description में दे रहा हूँ फ्रेंट के देखिए आपको बहु सारा सीखने को मिलेगा आपको वीडियो देखिए आपको बहु सारा सीखने को मिलेगा और चाले फ्रेंट अब भी आपको इस तरह connection करना है जानकि ये जो तीन नमबर जो switch है तीन नमबर के switch में जो top वाला जो point है आपको इस तरह एक जो extra तार इसमें लगाना है और इसी तरह फ्रेंट देखिए जो अमबर दो नमबर switch में जो की उपर वाला जो point है उपर वाला point में आपको एक extra तार लगाना है जानकि इसमें भी आपको एक loop connection करना है चाले अब ही मैं आपको connection करके दिखा देता हूँ देखिए फ्रेंट ये जो point है ये point में आपको उपर वाला point में आपको इस तरह एक जो तार इसमें लगाना है और ये तार लगा के आपको जो चार नमबर switch में किस तरह connection करते हैं चाले अब ही मैं आपको इसका connection कर देता हूँ connection करने के बाद मैं अभी आपको देखाऊँ गा देखिए फ्रेंट इसमें आपको इस तरह एक जो ताल लगा दना है लगा के आपको पुरा सेई से पुरा one app करके मैं तको देखाँ है और देखेज अब ये जो दो प oper है जो लगाएक देखा दे ता कोल के टार को आपको इस तरह लगादा पूरा टाइट करना है और इसमें जो दूसरी बाला पॉंट है आपको ये टूए स्विज में उपर बाला पॉंट में आपको लगाना है और चाले अब इमें आपको लगा के दिखा देता हूँ ये जो कंक्शन है आपको नीचे बाला पॉंट में लगा दना है और ये कंक्शन करने के बाद मैं आपको पूरा फुल भीव दिखा दूगा ताकि आप जो स्क्रेन शट लेके आपको याद रख सकते हैं और चाले फ्रंस, अभी मैं आपको पुरा येजो Phillips को पुरा tight connection कर देता हूं आपको इसतरा पुरा tight connection कर देना है और ये जो Phillips में जो Mitch बाला जो point है जाना कि Middle बाला जो point है आपको वो जो holder के साथ आपको connection करना है लोज करके यहाँ पर आपको एक जो ताल लगाना है ओके और अभी मेरे पास देखी प्रण्च यह जो ब्लू बाला ताल लगा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास रेड बाला या नहीं है और यह जो ब्लू बाला जो पॉंट है जाने कि जो तार है यह हमारा जो फ्येज तार है ओक और लगाने के बाद हमार जो दूसरी बाली जो पॉंट है याने कि निव्टाल जो पॉंट है आपका जो होल्डर में दूसरी बाली साइट में आपको लगा देना है जो उपर बाला पॉंट है आपको सिंपल क्या करना है जो दूसरी बाला पॉंट के जानकी दूसरी बाले जीच में बीच बाला पॉंट में लगा देना है और इसी तरह फिरंस यह जो तार को लेगे तिस सिर्वाले स्विच में जो की बीज बाला पॉंड इसमें लगा देना है और यह दोनों कॉनेक्शन आपको पुरा क्रोस कॉनेक्शन कर देना है इसी तरह आपको पुरा कॉनेक्शन कर देना है और यह जो ऊपर वाला पांड जो है अमरा चार नममर के स्विच के तरह कनेक्शन करते हैं नीममर बहुत जेल है और यह टरण लेगा आपका सिंपुल है आप यह बहुत इसली कर सकते हुँ और मोटर लगा कि आप 4 प्लेस से यह जो मोटर या फिर यह बॉल को आप कोंट्रोल कर सकते हो और चाले फ्रेंज यह जो स्वीच के साथ जानिक आमार जो फास्ट नमबर जो स्वीच है फास्ट नमबर स्वीच के साथ मैं आपको यहां पर एक ताल लगा देता हूँ यह जो अपर फ्यज की इनपूट होगा और देखे फिरंच अभी इसमें मैं इस तरह ताल लगा देता हूं अर आप भी इस तरह connection करतेना है और इसमें ताल लगाए कि आपको पूरा सही से पूरा tight connection करतेना है और यह connection करने के बाद मैं holar लगाते हैं जाने के tahr किस तरा connection करते हैं आपको दिखाऊंगा और देखे फ्रिंट्स अभी जो अमारा switch की connection पूरा complete हो चुका है और अभी जो point है जाने कि blue भला जो point है और अभी मैं आपको holder के साथ connection करके दिखाऊंगा और देखे फ्रेंस यह जो मारा holder है जाने कि लियाम की holder है लियाम की holder में दो point होता है आपको simple की आकन है इसमें एक point आपको इसमें लगा देना है जाने कि switch से जो point आया हुआ है इसमें आपको इस तरह एक point लगा देना है लगाने के बाद दूसरी बाला जो point है दूसरी बाला point जो आमार होता है इसमें आपको निउटाल कनेक्षन कर देता हूँ क्य fiction होता है देखे फ्रेंस अभी इसमें मैंने फैशतार लगा कि पुरा सही से टाइट करते हूं और अबभी चलिए इसमें जो होता है नूटल ओयर की कनेक्शन कर देता हूं और देखे फ्रेंस इस तरह आपको जो यह वंड़र की जुकुल जो होता है आपको इस तरह पुरा लूज कर देना है लूज करके आपको इसी तरह एक जो ब्लाक वयर जाने कि एक जो न्यूटल हो यार जो होता है न्यूटल की कनेक्शन कर देना है और टाइट कनेक्शन करने के बाद देखें फिर फिर इसी जो हमारा ओलेड जो कि हमारा किस तरहा हो रहा है जाने कि किस तरह काम कर रहा है यह जो मारा ब्लू वाला यह एक फेज और न्यूटाल की पॉइंट और चाले इसमें मैं सप्लाई देता हूं और सप्लाई देके मैं अभी आपको दिखाता हूं यह जो किस तरह आमरा ओनप होता है और देखें, फ्रिंस, अभी इसमे मैं। में ने सप्पलाई दे चुका। जने के बादं देखी यह जो स्वीच जो है, मैं किस तरह फ्रेस करने से, यह जो आमारा किस तरह ल्याम ऑप जो है। डिफेरेंट प्लेश से आप इस चार स्वीच कनेक्शन करके आपको इस तरह डिफेरेंट प्लेश से भी आप इजो एक बल्ब को इस तरह अनप कर सकते हो जाने कि चालू बंद कर सकते हो और यह बल्ब के जागे पी आपको एक मोटर भी कनेक्शन कर सकते हो जाने कि वाटर प प्लेज से एक मोटर या फिर एक ल्यांप इस तरह कनेक्शन करके जाने कि इसी मेथोड से फोलो करके आप इसी तरह अनप कर सकते हो फ्रेंज अगर इस वीडियो आपको आच्छा लगा तो फ्लीज लाइक शेर कमेट चुरूर करे थेंक यू फर वाचिंग में वीडियो बाई बाई